Hello friends, welcome back to our channel the tech room. Realme की तरफ से realme UI 5 को रीडिजाइन कर दिया गया है और अब आपको एक नया realme UI 5 देखने को मिलेगा जिसमें बहुत सारे न्यू चेंजेज और न्यू फीचर्स ऐड किए गए हैं। बहुत जल्द realme UI 6 भी लॉन्च होने वाला है, तो ये सारे फीचर्स आपको realme UI 6 में भी देखने को मिलेंगे। आज के इस वीडियो में हम realme UI के लेटेस्ट चेंज की बात करेंगे, तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और एक एक करके सभी न्यू चेंजेस को देखते हैं। पहले चेंज की बात करें तो यहाँ पर अब आपको नोटिफिकेशन पैनल को पूरी तरह से रीडिजाइन कर दिया गया है और नया वाला नोटिफिकेशन पैनल का लेआउट आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। ये वाला नोटिफिकेशन पैनल का लेआउट आपको iOS और Xiaomi के HyperOS जैसा देखने को मिलेगा। जैसा आपने देखा होगा Apple के iOS में कैसा लेआउट देखने को मिलता है कुछ इस तरह से, और Xiaomi के HyperOS में आपको कुछ इस तरह से लेआउट देखने को मिलता है। वैसे ही अब आपको Realme, OnePlus और Oppo में भी देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो आपको शुरू में पता नहीं चलेगा कि उसको यूज कैसे करना है, लेकिन जब भी आपके फ़ोन में अपडेट आएगा तो आप आसानी से यूज कर पाएंगे। उसके लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। जैसे यहाँ पर आपको ऑटो ब्राइटनेस का सिंबल देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन ऑटो ब्राइटनेस को ऑन कैसे करना है उसके लिए आपको इस आइकन पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर ऑटो ब्राइटनेस यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। दूसरे चेंज की बात करें तो यहाँ पर वॉल्यूम पैनल को पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। न्यू वॉल्यूम पैनल कुछ इस तरह से देखने को मिलता है और यहाँ पर मोर ऑप्शन पर क्लिक करने पर यह पूरे फुल स्क्रीन को कवर कर लेता है, जो पहले सिर्फ छोटे से स्क्रीन को कवर करता था। वैसे वॉल्यूम पैनल को देखा जाए तो पहले वाला ज़्यादा अच्छा लगता था, ये वाला नया वाला उतना कुछ खास नहीं है। लेकिन न्यू realme UI 5 में ये वाला जो चेंज है वॉल्यूम से रिलेटेड वो काफ़ी खास है, क्योंकि यहाँ पर अब आपको एप्लीकेशन स्पेसिफिक वॉल्यूम कंट्रोल का ऑप्शन दे दिया गया है। जैसे अगर आप इंस्टाग्राम यूज कर रहे हैं तो आप इंस्टाग्राम का वॉल्यूम सेट कर सकते हैं, और अगर आप यूट्यूब यूज कर रहे हैं तो यूट्यूब का स्पेसिफिक वॉल्यूम सेट कर सकते हैं। और जब भी इन दोनों एप्लीकेशन से कोई एप्लीकेशन ओपन कीजिएगा तो वो उसी सेट वॉल्यूम पे एप्लीकेशन ओपन होगा जिस वॉल्यूम पे आपने इस एप्लीकेशन को सेट करके रखा है। नेक्स्ट चेंज की बात करें तो यहाँ पर क्लॉक एप्लीकेशन में काफ़ी चेंजेस किए गए हैं। जैसे वॉच का स्टाइल देख सकते हैं, काफ़ी चेंज कर दिया गया है। पहले के कंपैरिजन में क्लॉक का स्टाइल चेंज देखने को मिल रहा है और कुछ यहाँ पर नया लुक देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट चेंज आपको सेटिंग में देखने को मिलेगा। सेटिंग में स्पेशल फीचर में बहुत से ऐसे फीचर हैं जो काफ़ी काम आ सकते हैं, जैसे स्मार्ट सजेशन। इसमें स्विगी जोमेटो के फूड डिलीवरी से रिलेटेड आपको नोटिफिकेशन या फिर अपडेट्स मिलते रहेंगे। नेक्स्ट इस वाले फीचर की बात करें तो ये वाला फीचर काफ़ी कमाल का होने वाला है और काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी यूजफुल भी है और कुछ नया फीचर है जो बाकी फ़ोन्स में देखने को उतना नहीं मिलता है। इसके लिए आपको यहाँ पर स्मार्ट सेंसिंग पर क्लिक करना है। इसमें दो फीचर हैं, एयर जेस्चर एंड दूसरा डबल टैप। एयर जेस्चर की बात करें तो आप बिना फ़ोन को टच किए ही यूट्यूब, इंस्टा को यूज कर सकते हैं और स्क्रॉलिंग वगैरह कर सकते हैं, शॉर्ट्स रील को स्क्रॉल कर सकते हैं बिना फ़ोन को टच किए हुए। और दूसरे इंपॉर्टेंट फीचर की बात करें तो वो है डबल टैप फीचर। इस फीचर को ऑन करने के बाद अगर आप यूपीआई पेमेंट ज़्यादा करते हैं तो आपका यूपीआई पेमेंट करने का एक्सपीरियंस जो होने वाला है वो काफ़ी आसान होने वाला है, क्योंकि इसमें करना कुछ नहीं है, बस आपके फ़ोन के बैक साइड में डबल टैप करना है उंगली से और आपका फ़ोन ऑटोमेटिक QR code को स्कैन करने लगेगा और तुरंत पेमेंट एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। और इसका यूज आप किसी भी QR code को स्कैन करने के लिए कर सकते हैं। ये वाला फीचर काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी यूजफुल भी है अगर आप करना चाहें तो। इसके बाद नेक्स्ट फीचर की बात करें तो अगर आप एक Realme user हैं तो आपको पता होगा Realme आजकल काफ़ी एड्स देखने को मिलते हैं, तो इस फीचर का यूज करके आप अपने फ़ोन का एड्स को बंद कर सकते हैं। इसके लिए आपको एडिशनल सेटिंग में यहाँ पर गेट रिकमेंडेशन में जाना है और इसको ऑफ कर देना है, सिंपल सा। बस अब आपके फ़ोन में एड्स वगैरह जो इधर उधर देखने को मिलते थे वो नहीं देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो एडिशनल सेटिंग में एक ऐड हुआ है टच एडेप्टेशन के नाम से। ये वाला फीचर कभी कभी आपके लिए यूजफुल हो सकता है। जैसे एक है स्क्रीन प्रोटेक्टर मोड और दूसरा है waterproof pouch mode. Screen protector mode को ऑन करने के बाद अगर आप स्क्रीन पर टेम्पर ग्लास वगैरह यूज करते हैं, अगर आप उससे आपके फ़ोन की सेंसिटिविटी में कुछ कमी देखने को मिलती है तो फिर आपका फ़ोन इसको ऑन करने के बाद काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देने वाला है। और दूसरा फीचर आपके लिए वहाँ यूजफुल होने वाला है अगर आप कहीं घूमने फिरने जाते हैं, जैसे वाटर पार्क या फिर पानी वाले जगह पर, और वहाँ पर अपना फ़ोन यूज करके फ़ोटो वगैरह क्लिक करते हैं, तो वहाँ पर आप एक वाटर प्रूफ पाउच का यूज करते होंगे जिसमें अपने फ़ोन को रख कर फोटो वगैरह क्लिक करते होंगे, तो वहाँ पर फ़ोन अच्छे से काम नहीं करता होगा। इसके लिए ये वाला फीचर वहाँ पे यूजफुल हो सकता है। वाटरप्रूफ पाउच मोड को अगर आप ऑन कर देंगे तो आपके फ़ोन की सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी और आप फ़ोन को आसानी से यूज भी कर पाएंगे। तो ये थे realme UI 5 के लेटेस्ट फीचर जो धीरे धीरे सभी फ़ोन्स में देखने को मिलेंगे realme UI 5 के अपडेट के साथ, या फिर जिसमें realme 5 update आ भी गया है तो फिर नए अपडेट के साथ देखने को मिलेगा, या फिर realme UI 6 में ये सभी फीचर्स आपको देखने को मिलने वाले हैं। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रही होगी। Realme का आप कौन सा फ़ोन यूज करते हैं नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, इस वीडियो का लाइक टारगेट है 100 लाइक्स का। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। हम मिलते हैं आपसे बहुत जल्द एक नई टेक वीडियो के साथ। Thanks for watching.